मंत्री रहे आदरणी बावुशिंग कुश्वाजी और दूसरे हमारे प्रदेश अध्यच के वगल में बैठे हुए बासाशिंग जी दोनों मंत्री रहे दोनों विधायत हैं इनके साथ कई प्रमुक लोक कल लखनों में वहां जोइन करेंगे बाकि उनके साथ यहां पर और सबसाथी आई हुए हैं और आज इनको मैं पार्टी के अंदर जोइन कराता हूं और इस अशर पर इनका में स्वागेद भी करता हूं और बिनेंदन करता हूं उत्तर प्रदेश की हालत ठीक नहीं है जो रिजर्विशन के अंदर सरकार ने किया है पिछणों में से ही चाड़े चार परसेंट का जो रिजर्विशन देने की बात कही गई है ये पिछड़े वर्ग के साथ अन्याय हुआ है जबकि मुसल्मानों के जो शंख्या है उसमें जेतने पिछड़े वर्गे के लोग आते हैं उन सब लोगों को रिजर्वेशन स्वाभाविक इसके अंतरगत मिलता है भारतिय जनता पार्टी सद्धर्म आधारित आरच्छन के बिरोध में रही है Congress ने इतने सालों के अंधर मुसल्मानों के लिए सिवाए लालच देने के हलावा तो कुछ और काम किया नहीं है उनको मालूम था कि चुनाउख घूशित होने वाला है मुसल्मानों को रिज्याने के लिए ये रिजर्वेशन का उन्होंने घूशना की है हम जनता के भी बीच में जाएंगे कि धर्म आधारित जो रिजर्वेशन हुआ इसके हम विरूधी है अगर उनको कोई रिजर्वेशन अलग से धर्म के आधार पर देते हैं तो मेरी माननेता रही है कि इसे अलगावाद पैदा होता है और दूसरी जो सबसे बड़ी बात हो रही है कि इसी आधार पर वर्ग संघर्ष कराने का काम कांग्रेस पार्टी ने किया है यह भी बात सच है कि सारे लूग चुनाओ के अंदर अब जा रहे हैं लेकिन चुनाओ में भी इसको हम उद्दा बनाएंगे बहुत तेजी के साथ इस बात को हम ठाएंगे पिछोनों का अरच्छन काटा गया और धार्माधारिक जो रिजर्वेशन दिया गया इसका हम भी रोद करते हैं जहां तक बावुशिंग कुष्वाजी का प्रशन है उस बिवाक के ये मंत्री रहे हैं उसकी जहां चल रही है साथ लेकिन मेरा ये मानना है कि कोई नया विशे नहीं है बहुत पुराना विशे है जितने उत्तप्रदीश कंदभ रिष्टाचार हुआ है उस सुम्हे सीधे जुम्मेदार वहां की मुखमंत्री जी है और पिछले दिनों उत्तप्रदीश के दोरे में मैंने हर सवाहों में इस बात को कहा था बाबु सिंग कुस्वाजी के उपर किसी भी परकार का कोई दोस्त नहीं है कोई मुकदमा नहीं है और इसलिए हमने उनको भरतिय जन्ता पार्टी में जॉइन किया है आखेर माया बती जी के पास कौन सी फैक्ट्री है लगी हुई कि जब मुक्धमंत्री नहीं बनी थी उस समय इंकम कितनी थी और आज की कितनी इंकम है और यह शारजनिक होती है अब आज कल जो ब्लैक मैनी तो छोड़िये जो हाइट मैनी हो रही है वो हर जो चुनाव में जब आता है उसमें परचा दाखिल करते हैं तेके फिटी भी देना पड़ता है उसमें एक साथ इनकी इतनी इतना रुपया यह कहां से बढ़ता चला जा रहा है यह जनता को उनको जवाब देना पड़ेगा और इस शिमुद्दे को भी हम जोर सोश उठाएंगे हमारे बीच में हमारे प्रदेश के अध़च्छा अधरणी शाही जी है सुरी प्रताब शाही जी कुछ प्रदेश की विशे में कुछ और बताना चाहेंगे मुन से आगे करूँगा आगे की बात थोड़ा साब कुर्शी उधर करना है कि यह साही जी की बात हो जा मैं अभी फिर आपसे निश्यत आपको मुका दूंगा कि श्री बाभू सिंग कुस्वाहा जी और श्री बादसास चिंग जी कि यह दोनों आज भारती जनता पार्टी की सदस्यता को स्विकार कर रहे हैं और इन दोनों ने इस बात का फैसला किया है कि हम उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी को जीतने के लिए पूरी ताकत से लगेंगे और अपने सामर्थ के साथ इसमें जुटेंगे जैसा मानी विने जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री ही सारे भरष्टाचार और लूट की पोशक रही है संग्रक्षक रही है और उनका सीधा उसमें भागेदारी रही है शीबाबू सिंग कु स्वाहाजी उसके बली के बकरा बनाए गये है इनके उपर कोई आरोप नहीं है और उन्होंने अपनी फेस सेविंग के लिए इनको बली का बकरा बनाया और इनको मंत्री मंडल से बाहर जाने के लिए विवस किया बादसाह सिंग्जी भी बुंदेल खंड के एक प्रभावी नेता है और इन्होंने भी पार्टी की सदस्ता को स्विकार किया है इन दोनों के ताकत से भारती जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश के 2012 के मिशन में चुनाव जीतने की संभावनाव में हमें पूरी ताकत मिलेगी और हम निश्चित रूप से अपने बल्बूते पर सरकार बनाएंगे उत्तर प्रदेश की जनता इस समय पांच साल के बहुजन समाज पार्टी के शाषन सित्रस्त है जिस सरकार ने खुद मुख्यमंत्री ने ये जो वादा किये थे एजिंडा तै किये थे 2007 के चुनाव में कि हम उत्तर प्रदेश में कानून का राज बनाएंगे और ब्रष्टा चारियों को सजा देंगे मुलाहिम सिंग यादव जी को और अमर सिंग को जेल में भेजेंगे मैं आज पांच साल के बाद ये कह सकता हूं कि बहुजन समाज पार्टी की नेता सुस्री मायावती जी ने जो जनता को आश्वाशन दिया था उस कसौटी पर वो खरी नहीं उत्री उत्तर प्रदेश में न कानून का शासन अस्थापित हो सका और न ब्रष्टाचारी या गुंडा राज के पोशक जेल जा सके और इसलिए उत्तर प्रदेश की परिस्थितियों में आज भारती जनता पार्टी 2012 में एक नई भोमिका में आ रही है और आप सबके माध्यम से उत्तर प्रदेश की जनता से मैं अपील करना चाहूँगा कि उसके सामने सबसे अच्छी विकल भारती जनता पार्टी ही है और इस नाते आज उत्तर प्रदेश में बड़े पैमाने पर विविन राजनेतिक दल के लोग भी भारती जनता पार्टी में आ रहे हैं जनता का भी आशिरवाद हमको बढ़ा है और हम उत्तर प्रदेश की स चोड़कर कि ये गए लोकायुक्त के सामने जो इनका प्रक्रण था वो ब्रष्टाचार या घोटाले से संबंदित नहीं था वो एक जमीन के भूस्वामित का विशय है जो आगे भी अदालत में चलने वाला है और वो पारिवारिक विशय है और उसके आधार पर इनके वारे में टिपड़ी आई कोई गंभीर बात उसके पीछे नहीं रही है और मैं इन दोनों को पार्टी में सामिल कराते हुए अपने को मैं इनका स्वागत करता हूं और मैं अनुगाव करता हूं कि उत्तर प्रदेश में बावु सिंग कुश्वाह जी के आने से और बाद सासीं जी के आने से पताकत मि लिए धन्यवाद कि जी दोनों लोग चुनाओ में अभी तो विचार करेंगे यह हमारे राष्टी अद्धत जी और पार्टी का जो सिस्टम है उसके आधार पर हम लोगताय करेंगे और चुनाओ जब लड़ेंगे तो उसकी घोचरा होगी साभावी के आपको इसकी जानका मैं मानता हूँ मूल जो जड़ है वो मायावती जी भरिष्टाचार की जो जनिनी है वो मायावती जी है आप मैं कहना चाहता हूँ कठारा से बीस मंत्री भरिष्टाचार के आरोप में अभी निकाले अठारा से बीस मंत्री निकाले कम निकाले आपने चुनाओ की घोचना हो गई तब आपने निकालने का काम किया और अभी आप उन्हें के माद्धम से मलाई खा रही थी तो यह कैसे चलेगा इसे लिए हमारे हमारी शरकार को आप देखे भारती जनता पार्टी में हमारे ती अगर कोई कारण है तो जो प्रदेश का हमारा मुखिया रहा है हेड रहा है वो इमानदार रहा है और इसके कारण से किसी पर कोई दाग नहीं जी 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 बिलकुल आपने बाट थे कही है भारतिये जनता पार्टी पूरी तरह से भरष्टाचारी के खिलाब है हम किसी भरष्टाचार को सनच्छन नहीं दे सकते ना ही इसको जस्टिफाई कर सकते हैं बाबु शिंग कुश्वाहा जिसके संदर में आप पूछ रहीं अभी तक कोई भरष्टाचार का आहरूप नहीं ना लोगपाल का ना किसी पाल का केवल मायावती का है और इसलिए है कि घर में इतने सालों से रहे हैं तो कुछ टकराथ हुई होगी मैं उसका समने बोलना चाह देखें सीवी आई जाँ चल लगी है तो सीवी आई जब पूछेगी तो उसको उतर देंगे मेरी और से पूरी तरह से यह पाक साब मामला है और जस्ट वन मिनट और सीवी इंसे इनको बुलाया था मुझे लगता पेपरों में आप सब लोगों पढ़ाया आप सबने छाप दिया है जाँच के दोरान जो तथे आएंगे सीवी इस तंतर है उसके लिए वो उपर कारवाई करेगी जे ऐसा है ये कहीं रहते हैं फिर भी हमारी डाल पर रहते हैं और ये कहीं जाते वाते नहीं है और ये स्वावाविक ये फिर हमारे डाल पर हैं पहले भी डाल पते आज भी हैं आगे भी रहेंगे आप जो समझे ले मानने कोई दिक्कत नहीं है आगे जी एक जी पार्टी किरिट सुमया से लेके आपकी पार्टी के बड़े निसा तक मायावती को आकर्ण कुछार में ढूबा बताते रहें आरोफ लगाते रहें दस्तावेश देते हैं बागु सिंग कुछवाहा मायावती क यह ठीक है यह अभी आपने प्रस्ट एक मिनट आपका हो गये न आपने प्रस्ट नहीं पूछा है अभी चुकि जांच चल लए है CBI के इनसे पूस्तांच कर रही है तो जो जांच में आएगा वो बताएंगे और CBI के माद्धम से आपके पास आजाएगा आज इसके अलावा कुछ नहीं है पहली बात तो मायावति पर मैं जो आरूप लगाता रहा हूँ वो सावमान नहीं हैं बहुत गंभीर आरूप हैं आज भी जो मैंने बात बोली बहुत जुम्मेदारी के साथ गंभीर बात बोली है और अगरी प्रेस कांफरेंस में आपसे फिर मिलेंगे तो फिर पूरा क्योंकि आँ नए महमान हैं आप पहले दिन मत सुरू कर दीजे बात में सुरू करिएगा बात करता हूँ धन्यवाद जरा इनको भुके दीजे पूछो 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 आपका सवाल तरू टाल नहीं सकते हैं पूछें इसलिए कर रहा हूँ इनके खिलाब कोई आरोपत्र नहीं है जाच हो रही है और बाबू सिंग को स्वाहा ने सीवी आई जाच का स्वागत किया है और यह भी कहा है कि यह जाच यदि हो जाएगी तो सीवी आई सही की नतीजे पर पहुँच जाएगी कि इसमें किसके हाथ है और दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा जिस व्यक्ति के सीवी आई के पास न जाए इसको डिले करने के लिए उन्होंने उस समय इशू को डिफ्यूज करने के लिए क्या था और बाबू सिंग कुस्वाह जी ने इस बात को इस बात को खुले रूप में कहा है कि सीवी आई जाच करे मैं पाक और साफ हूं जो निश्कर्स आएगे उसको देखेंगे राकेश जी कुछ पह रहे हैं कि आज इनको अन्मती नहीं देंगे किसी कहने को आज केवल इनका स्वागत और फिर मिलेंगे हम तो आप से मिलते रहते राकेश जी और कौन है अविताब जी आविताब जी का हमने ऐसा है हमारे परंपरा हिंदु धर्म किसी छोड़ने के नहीं अंतर तक निभाने की है प्रतिश्चा कीजिए